हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Shaliniclasses में। मैं हूं शालिनी, यहाँ पर हम डेली मिल रहे हैं और आज मैं आपके लिए मैथ के प्रश्न लेकर आई हूँ। और जो प्रश्न मैं लेकर आई हूँ ना, वो आपको पैरामीटर्स के जो क्षेत्रफल, आयतन, आयत उस सेक्शन के हैं जो लास्ट की तरफ से हैं, उनसे संबंधित टॉपिक पे मैं फुल डिटेल में डिस्कस करूँगी और हर एक पॉइंट को बहुत ही क्लियरली तरीके से मैं यहाँ पर आपके साथ डिफाइन करूँगी, ताकि आप हर एक चीज़ को बहुत ही पॉजिटिव वे में अच्छे से कर पाएँ और समझ पाएँ। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं आज की इस क्लास की। ये यहाँ पे क्षेत्रफल एरिया से संबंधित मैं आपके पैरामीटर वाले जो प्रश्न है, परिमिति वाले जो सेक्शन के प्रश्न हैं, पैरामीटर के प्रश्न हैं, आपको एरिया निकालने को है, आपको कई तरीके के मैंने मिक्स लिए हैं और इसका प्रैक्टिस सेट मैं आपको, ये आज पार्ट वन है। ठीक है, एक बात ध्यान रखिएगा, याद ये आपका पार्ट वन बन रहा है। इस तरीके के कम से कम कई सारे पार्ट बनाएंगे, क्योंकि आपको जो छोटे सेक्शन है मैथ के, जैसे सिंप्लीफिकेशन हो गया और वो भिन्न वाले सवाल हो गए और जो जो क्या कहते हैं दशमलव वाले हो गए, स्थानीय मान वाले हो गए, अलजबरा वाले हो गए, जोड़ घटाना वाले, वो आप खुद कर लेंगे। गलती आप इसी वाले में करेंगे और इसी में आप फंसेंगे, मुझे पता है वन हंड्रेड वन परसेंट इसी में फंसने वाले। तो जिस चीज़ में आप फंसेंगे मैं वही आपको करवाऊंगी। ठीक है, ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, थोड़ा सा जो कैलकुलेशन है आगे पीछे होता भी है उसको बहुत ही क्लियरली बोल रही हूँ, क्योंकि जब मुझे काम है फ्रेंड्स, काम मुझे रहता है, मैं फ्री नहीं होती, तो उसके लिए मुझे बहुत डांट भी पड़ती है कि सारा दिन जा रहा है। तो ये आपके लिए मैनेज करना, थर्ड के लिए मैनेज करना, खुद के कार्य करना, फिर खुद के पर्सनल काम करना, तो इस सब में थोड़ी बड़ी आगे जोड़ घटाना, तो कि जो दो चार इधर होता है तो उसको थोड़ा देख लिया करिए। ठीक है, क्योंकि आप लोग के लिए पढ़ना है लगाना नहीं तो मेरा इससे दूर दूर तक नाता नहीं है, अब छूट चुकी हैं ये सारी चीज़ें मेरे लिए, तो इसलिए थोड़ा सा आगे पीछे कैलकुलेशन हो जाता है। ऐसा नहीं कि नहीं आता, आता है, पर दो चार आगे पीछे हो जाता है, जल्दी जल्दी कैलकुलेट करते हैं, बस यही इतनी बात है। ठीक है, चलिए अब क्षेत्रफल संबंधित प्रश्न है, शुरुआत करते हैं। इस समय आप जुड़े हैं Shaliniclasses साथ, मैं हूँ शालिनी, यहाँ पर आपका स्वागत करती हूँ। आप डेली मिल रहे हैं, मैंने आपको ध्यान रखना क्लासेस करवा रही हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही, अच्छे से समझिए, पढ़िए, देखिए, हर एक चीज़ को एंजॉय करिए, कोई दिक्कत हो तो मुझसे पूछिए। चलिए देखते हैं क्या है यहाँ पर। पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर है, देखिए देखिए अब यहाँ पर यहाँ पर लिखा हुआ है एक आयताकार, मैं पढ़ रही हूँ, ध्यान रखिएगा, एक आयताकार खेत की लंबाई, कोई एक आयताकार खेत है, ठीक है, इसकी जो लंबाई और चौड़ाई है, इसकी जो लंबाई और चौड़ाई है वो क्रमशः लंबाई उसकी चालीस मीटर है, ठीक है, चालीस मीटर, और जो चौड़ाई इसकी है वो इसकी तीस मीटर है, ध्यान रखना। ठीक है, मैं फिर से बोल रही हूँ कि एक आयताकार खेत है, एक खेत की जो लंबाई है वो चालीस मीटर है, उसकी जो चौड़ाई है वो तीस मीटर है। आयताकार खेत का क्षेत्रफल कितना होगा? एरिया आपसे पूछ रहा है, find out area of the field, आपको एरिया निकालना। लगाइए, सूत्र याद होगा तो आप कर ले जाएंगे, जिसको सूत्र याद है वो बच्चा कर ले जाएगा। क्या आंसर आ रहा है मुझे बताइए।
कोई एक रेक्टेंगल के शेप का गांव या खेत या पार्क का मैदान या कुछ भी है, उसकी जो लंबाई दी हुई है, उसका जो एल दिया हुआ है वो 40 मीटर दिया हुआ है। मैं सब कुछ बोल रही, जिसको प्रश्न नहीं दिख रहा होगा मैं बोल दे रही हूँ। और उसकी जो ब्रेथ दी हुई है वो आपको 30 मीटर दी हुई है। अब आपसे एरिया पूछ रहा है कि उस ये छोटे से आयताकार मैदान का एरिया जो ये जितना घेरा हुआ है वो कितना है। सूत्र जिन बच्चे को याद होगा वो बच्चा हंड्रेड परसेंट प्रश्न कर ले जाएगा। अब मैं आपको इसको दिखाती हूँ, आराम से करवाऊंगी क्योंकि उस दिन आप लोगों ने बोला कि मैम बहुत तेज़ करवा रही, तो मैम अब धीरे धीरे चलेंगी। आप लोग ने कहा है, मुझे मत बोलना कि बहुत धीरे मैम तेज तेज चलो, मैं रोबोट नहीं हूँ, इंसान हूँ। चलें, चलिए तो मैं आपको बताना चाहती हूँ इसका सूत्र है, ठीक है। पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल, परिमिति, आपको परिमिति से संबंधित प्रश्न करवाऊंगी, लेकिन अभी फ़िलहाल एरिया देखो। आपको याद होना चाहिए एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, एल इंटू बी। यहाँ पर फॉर्मूला याद है, area of rectangle is equal to L into B, L into B, L for length, B for breadth, ठीक है। आपको ध्यान रखना है कि आयताकार क्षेत्र का आयताकार क्षेत्र का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई। तो मेरे दोस्तों जब सूत्र आपको पता है, ये है इसका सूत्र, और आपको वैल्यू पता है कि लंबाई 40 मीटर है, चौड़ाई 30 मीटर है, तो, तो आपको इसको चालीस लंबाई के नीचे लंबाई रख दो, चौड़ाई के नीचे चौड़ाई रख दो, और तीन चौक बारह होता है तो बारह लिख दो, इसका ज़ीरो इसका ज़ीरो उठा के लिख दो तो बारह सौ आएगा। यानी कि एरिया बराबर कितना आया, एरिया बराबर बारह सौ आप लिखेंगे, खेत का क्षेत्रफल बराबर बारह सौ। आप जब इस प्रश्न को सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर ये मैं सिर्फ इसको तीन लाइन में सॉल्व की, लेकिन आप तीन लाइन में नहीं करेंगे। आप पता है कैसे करेंगे, आप लिखेंगे एक आयताकार मैदान की लंबाई बराबर चालीस मीटर, फिर आप लिखेंगे एक आयताकार मैदान की लंबाई बराबर तीस मीटर, ठीक। तो आप इतना पूरा देने के बाद फिर लिखेंगे खेत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई, लंबाई के नीचे लंबाई, चौड़ाई के नीचे चौड़ाई। तो आपका ये जो पूरा मेरा तीन लाइन में आया, ये आपका कम से कम पाँच लाइन में आएगा। तो कॉपी भी फिलअप करनी है, ध्यान रखें, एकदम साफ साफ लिखिएगा, क्लियर। आगे बढ़िए। अरे मैं तो उत्तर ही दिखा देती आपको, बहुत चालाक हो आप लोग, वेरी चालाक। चलो दूसरा देखो, किसी आयत का परिमाप, कोई एक आयत है रेक्टेंगल, आयत को जानते हैं रेक्टेंगल कहते हैं। एक आयत का परिमाप छप्पन सेंटीमीटर है और उसकी जो लंबाई दी गई है आयत की वो पंद्रह सेंटीमीटर दी गई है। आयत का क्षेत्रफल क्या होगा, लगाइए लगाइए लगाइए, आराम से मैं वक्त दे रही हूँ, लगाइए सभी लोग लगाइए। एक मिनट लेंगे या तीस सेकंड लेंगे? चलिए चालीस सेकंड देते हैं। एक आयताकार, एक आयत है, रेक्टेंगल है, उसका एक पर, उसका परिमाप है, परिमाप एक ही होता है, एरिया एक ही होता है, परिमाप है जितना वो कवर कर रहा है। परिमाप जो है वो आपको छप्पन दिया है, छप्पन सेंटीमीटर, फिफ्टीन सेंटीमीटर दिया। लंबाई उसकी जो दी है वो पंद्रह सेंटीमीटर, लेंथ जो है वो पंद्रह सेंटीमीटर है।
आयत का क्षेत्रफल एरिया क्या होगा? गर्ल्स ज़रूर लगाइए, ठीक है, ये मत सोचिए कि बाद में लगाएंगे, मैम से देख लें, फिर आप मेरे से सिर्फ देख लेंगे, लगाएंगे नहीं, जो कि गलत है। करना है बताइए, जल्दी लगाइए। किसी आयताकार का जो परिमाप है वो छप्पन सेंटीमीटर, उसकी लंबाई पंद्रह सेंटीमीटर, आयत का क्षेत्रफल क्या होगा, उसका एरिया क्या होगा? जी जल्दी, do it fast. I hope लगा लिए होंगे। ये भी सूत्र पर डिपेंड है, लेकिन आपको इसको बहुत ध्यान से करना होगा, इतनी जल्दी आप नहीं लगा पाते। जैसे आधे बच्चे फंसे कहाँ होंगे मुझे मालूम है, बताऊँ कहाँ फंसे हैं? आप ये सोच रहे होंगे कि क्षेत्रफल आपको आयत का बताना है और इसमें भी आपको क्षेत्रफल आयत का बताना था। इसके क्षेत्रफल का जो सूत्र है वो लंबाई गुणे चौड़ाई है। आधे लोग तो ये दिमाग में लगा रहे होंगे, लंबाई तो दे दी गई लेकिन चौड़ाई नहीं दी है, अब रखें कहाँ से? चौड़ाई पता होगी तभी परिमाप निकाल पाएंगे। अब यही आपको तिगड़म फंस गया है। तो मेरे फ्रेंड्स, तो एक ऐसे प्रश्नों को कैसे करना पड़ता है पता है कि जो चीज़ हमें निकालनी है और जो चीज़ हमको दी गई है, जो चीज़ पहले उसमें ये ध्यान रखो कि क्या नहीं दिया है, जो ना दिया गया पहले उसको निकालो, then आप जाके परिमाप निकाल पाओगे, क्योंकि बिना चौड़ाई के आप परिमाप निकाल नहीं सकते हो। और लंबाई ही सिर्फ आपको दे रखी है, चौड़ाई आपको दिया ही नहीं है। तो पहले तो चौड़ाई निकाल लो ना। तो कैसे निकालोगे चौड़ाई? आप लिखोगे आयत का परिमाप बराबर रेक्टेंगल, पैरामीटर ऑफ रेक्टेंगल का सूत्र होता है two into L plus B, याद आ रहा है मैंने आपको बताया था two into L plus B bracket में लिखा जाता है। तो लेंथ हो गई, ब्रेथ हो गया। अब आपको यही लेंथ पता है, परिमाप भी पता है, लेकिन ये गिनती नहीं पता है, तो पहले इसको निकाल लो। तो कैसे निकालोगे? देखो कुछ नहीं, आयत का परिमाप बराबर छप्पन लिख दो, उसके नीचे is equal to दो वैसे का वैसे लिख दो, लंबाई कितनी है पंद्रह, चौड़ाई कितनी है ऐसे लिख दो। अब चौड़ाई और ये जो ब्रैकेट में है इसको is equal to के उधर ले जाओगे तो कैसे लिखोगे? अभी यहाँ पर दो देखो गुणे में है, ये गुणे में है ना पंद्रह के साथ, ये गुणे में है। अब ये छप्पन के इधर जब छप्पन इधर से उठ के उधर जाएगा तो ये भाग में हो जाएगा, ठीक। और ये पंद्रह प्लस चौड़ाई इधर आ गया है। अब छप्पन में दो से भाग करोगे तो अट्ठाईस आएगा। तो आप क्या लिखोगे? अब बचा क्या, पंद्रह प्लस चौड़ाई बराबर is equal to अट्ठाईस। अब नंबर नंबर एक साइड कर दो और जो फाइंड करना है वो एक साइड कर दो। आप लिखोगे चौड़ाई बराबर अट्ठाईस माइनस पंद्रह। अब जब अट्ठाईस में से आप पंद्रह को माइनस कर दोगे तो तेरह सेंटीमीटर आएगा। कितना आया? तेरह। आयत का क्षेत्रफल निकालना है, सूत्र क्या होता है? लंबाई गुणे चौड़ाई। लंबाई कितनी दी गई थी? पंद्रह। चौड़ाई कितनी आई? तेरह। अब क्या करो, लिख दो आयत का क्षेत्रफल, बहुत सिंपल सा, आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई पंद्रह गुणे तेरह यानी कि वन नाइन्टी फाइव। आपका उत्तर क्या आया? वन नाइन्टी फाइव। आया कि नहीं आया? आया? समझ में आया कि नहीं? आराम से मैंने करवाया, मैं दिखा, पूरा प्रश्न दिख रहा है, देख लो, हटाना नहीं है, देख लो सभी लोगों को। कौन कोई ऐसा है जिसको ये प्रश्न नहीं समझ में आया होगा? बहुत कम उम्मीद है, क्योंकि मैंने सब सिंपल बताया कि एक के बाद एक के बाद एक के बाद क्या किया, जो चीज़ें ना दी गई। अब जैसे आप सपोज करिए कि ये प्रश्न आपको दिया गया है, इसमें अभी चौड़ाई नहीं दी गई थी, इसलिए आपने चौड़ाई को ऐसे किया। अब उसमें क्या हो सकता है किसी में आपको लंबाई ना दी गई तो वो भी ऐसे ही लगेगा।
ठीक है, चलिए समझ में आ गया। अब इसी पे लाइक बनता है, अब लाइक आप लोग कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं। आराम से करेंगे, दस मिनट हो चुका है। मैं दस मिनट पढ़ाने के बाद कहती हूँ, इतनी जल्दी नहीं। हम्म, पहले पढ़ा दूँ, दिखा दूँ, तब करूँ ना, नहीं तो आप लोग कहेंगे पढ़ाया नहीं, बस लाइक करने के लिए कह देती हैं रोज़ रोज़। क्यों? आधे लोग तो यही सोच रहे होंगे, मेंटेलिटी जानती हूँ मैं, कोई बात नहीं। चलें, चलिए आइए नेक्स्ट देखते हैं। पढ़िए। अरे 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 मैं तो उत्तर दिखा दूंगी आप लोगों को। चल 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 चलो पढ़ो। प्रश्न क्या है? किसी वर्ग की भुजा, अब बात आती है वर्ग की, वर्ग मतलब स्क्वायर, ठीक है। किसी वर्ग की भुजा पचपन मीटर, उसकी जो भुजा है, आप जानते हैं कि स्क्वायर में चारों भुजाएं बराबर होती हैं, तो किसी भी वर्ग की जो भुजा है वो पचपन मीटर है, तो वर्ग का एरिया क्या होगा? बढ़िया प्रश्न है, एकदम जबरदस्त प्रश्न है, सिंपल सूत्र याद है तो कर लो। एक बात ध्यान रखिएगा कि दो नंबर के जो प्रश्न आएंगे वो छोटू वाले नहीं आएंगे, छोटू प्रश्न नहीं आएंगे। एक दो नंबर के, दो नंबर के प्रश्नों में एक पिक्टोग्राफ वाला आएगा तो दो नंबर फ्री के मिल जाएंगे, और आपको उसमें से और अगर कोई और आ जाता है तो मान लीजिए ठीक है, नहीं तो आपको इस सब में से प्रश्न बनेंगे। और ध्यान रखना है, बहुलक वाले भी थोड़ा बहुत कभी कभी पूछ लेता है, ठीक है। हम्म, बहुलक वही जो बहुलक मैंने आपको उसमें पढ़ाया है, किसमें, बाल विकास में बहुलक निकालना बताया था ना कि जो संख्या सबसे ज़्यादा बार रिपीट होती है वो बहुलक होता है, तो वो वाला भी कभी कभी आता है। हम्म, चलो लगाओ। किसी वर्ग की भुजा पचपन मीटर दी गई, कोई एक वर्ग है उसकी भुजा पचपन मीटर दी गई, तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा? एरिया ऑफ स्क्वायर क्या होता है? क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल बराबर कितना होता है बताओ सभी लोग बताइए। आज सभी लोग जितने सूत्र हैं जिन्हें आज नहीं याद होगा या जो भी यहाँ पर पहली बार आ रहे होंगे वो वो सूत्र याद कर लीजिए। जितने भी ज्योमेट्री के ज्यामिति के सूत्र होते हैं, ज्यामिति के सूत्रों को याद कर लीजिए, फिर सूत्र प्रश्न आपको बनेगा, आप कर ले जाएंगे। चलिए मैं आपको बताती हूँ कि वर्ग की भुजा अगर पचपन मीटर दी गई तो मेरे फ्रेंड्स एरिया ऑफ स्क्वायर मतलब होता है साइड स्क्वायर, मतलब जो साइड आपको दी गई उसका स्क्वायर कर दो, क्योंकि स्क्वायर में चारों साइड बराबर होती है। तो पचपन दिया गया है, कोई दिक्कत नहीं, आप लिखोगे वर्ग का क्षेत्रफल बराबर भुजा का स्क्वायर यानी कि साइड स्क्वायर, तो पचपन का स्क्वायर करोगे तो आपका तीन हज़ार पच्चीस आएगा, ठीक है। कितना आएगा? तीन हज़ार पच्चीस वर्ग मीटर। करके देख लीजिए, पचपन का स्क्वायर पचपन इंटू पचपन करिए, आपका यही सेम आंसर आएगा। चले चलो लेट्स बिगिन नेक्स्ट, चलते हैं चलते हैं जल्दी से करना है बेस्ट बेस्ट प्रश्न। फोर्थ आइए, किसी वर्ग का, फिर स्क्वायर का है, किसी वर्ग का क्षेत्रफल आपको दिया है तीन सौ इकसठ वर्ग मीटर। कितना दिया है मैं लिख दे रही हूँ आपको। वर्ग का एरिया बराबर दिया है थ्री सिक्सटी वन मीटर वर्ग मीटर। तो उस वर्ग के विकर्ण, डायगोनल से प्रश्न है, उस वर्ण के, जैसे ये अगर एक स्क्वायर ये दिया है, इसके बीच में ये डायगोनल होता है ना, तो किसी वर्ग के विकर्ण की माप क्या होगी, ये डायगोनल क्या होगा, स्क्वायर डायगोनल का ये जो ये स्क्वायर का जो डायगोनल है इसकी माप आपसे पूछ रहा है, बताइए क्या होगा। इसका सूत्र है, सूत्र ये वाला याद है किसी को? स्क्वायर डायगोनल ऑफ स्क्वायर याद है? Diagonal of square, diagonal of rectangle याद आ रहा है? कुछ पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? ये सब छोटी क्लासों में है, सारे के सारे छोटी क्लासों में दिए गए हैं। लगाइए फोर्थ, फोर्थ लगाइए। वो आप ही लोग के ऊपर डिपेंड है, आप लोग जितना लगा पाएँ। याद आ रहा है कुछ किसी को कि सब लोग भूल गए हो? ये वाला नहीं लगा पाएंगे। टफ तो नहीं है, आसान ही है। अभी मैं दिखाऊंगी तो कहेंगे हाँ मैम आ गया है, लेकिन पहले खुद ट्राई करिए। खुद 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 से करेंगे तो मैं दिखा दूंगी तो आपका पक्का हो जाएगा। किसी वर्ग का क्षेत्रफल अगर 300 वर्ग मीटर स्क्वायर दिया है, गर्ल्स लगाइए, रुकिए नहीं, ठीक है, मेरा इंतज़ार नहीं करना है, सभी गर्ल्स को लगाना है। अरे आगे पीछे गलत आएगा तो आएगा तो सही, लगाओगे तो सही, गलत ही सही तो क्या हुआ, अभी वक्त है, सीख लेंगे, ठीक है। ना लगाने से ज़्यादा अच्छा है गलत लगाना। लगाइए लगाइए। किसी वर्ग का क्षेत्रफल अगर तीन सौ इकसठ वर्ग मीटर है तो उस वर्ग के विकर्ण की माप क्या होगी? चलिए मैं बताती हूँ, ध्यान रखिएगा, बहुत सिंपल सा है। देखो पहले, वर्ग का क्षेत्रफल बराबर one upon two into diagonal का स्क्वायर। देख रहे हैं सूत्र, कुछ समझ में आ रहा है? लिखेंगे area of square is equal to one upon two into diagonal का स्क्वायर। सूत्र दिया गया है, फॉर्मूला, उसी फॉर्मूले पे आपको ले जाके अपनी वैल्यूज़ को पुटअप कर देना है। पुटअप मतलब ले जो वैल्यू हमें क्वेश्चन में दी गई है उन्हीं वैल्यू को वहाँ पर ले जाकर रख देना है। हमें वैल्यू दी गई थी किसी वर्ग का क्षेत्रफल तीन सौ इकसठ वर्ग मीटर है तो उस वर्ग के विकर्ण की माप क्या होगी। तो हम जानते हैं कि वर्ग का क्षेत्रफल बराबर एक बटा दो विकर्ण का स्क्वायर। क्षेत्रफल हमें कितना दिया गया है तीन सौ इकसठ, तो हम यहाँ पर इसके नीचे तीन सौ इकसठ लिख देंगे, एक बटा दो वैसे ही लिख देंगे। अब देखो हम तीन सौ इकसठ लिखा, विकर्ण के ये एक बटा दो यहाँ पे आ जाएगा ना इसके नीचे, कोई मतलब है नहीं। फिर हम विकर्ण को साइड में ले आएंगे, संख्या संख्या को एक साइड करेंगे, तो यहाँ पर तीन सौ इकसठ इस तरीके से है, ठीक है। अब ये यहाँ पर जब भाग में है तो ये ऊपर जब चेंज होगा तो गुणे में हो जाएगा।
अब देखो कैसे होगा। अब देखो यहाँ पर आप लिखोगे विकर्ण का स्क्वायर तीन सौ इकसठ गुणे दो, तीन सौ इकसठ जो है वो उन्नीस का स्क्वायर है, ठीक है, क्या है, उन्नीस का स्क्वायर है। तीन सौ उन्नीस, उन्नीस गुणे उन्नीस करोगे तो तीन सौ इकसठ आएगा। अब स्क्वायर रूट अगर याद होगा तभी आप इसको कर पाओगे अच्छे से, क्योंकि विकर्ण जो है डायगोनल में पूछा है तो आपको अंडर रूट में इसका आंसर डेफिनेटली बताना होगा। तो आप लिखेंगे तीन सौ इकसठ को तोड़ेंगे तो ये बनेगा उन्नीस इंटू उन्नीस, आप लिखेंगे उन्नीस इंटू उन्नीस गुणे दो। तो इसको आप कैसे लिख सकते हैं, उन्नीस आप, आप यहाँ पे ये देखो ये स्क्वायर में दिया था यहाँ पर ना, फिर आप लिखेंगे विकर्ण बराबर अंडर रूट नाइनटीन कॉमन हो जाएगा ना, nineteen under root two metre, ठीक है, क्या होगा उन्नीस स्क्वायर रूट टू मीटर। ध्यान रखिएगा आपको यहाँ पर जब भी कभी विकर्ण में हो तो अंडर रूट में आपका उत्तर इस तरीके से आएगा। अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो पॉइंट में आ जाएगा, बट आप ऐसे ही छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, पॉइंट तक जाने की ज़रूरत नहीं है आपको। समझ में आया कुछ? ये सूत्र है, सूत्र वैल्यू रख दी है। स्क्वायर रूट आप ज़रूर बीस तक याद कर लीजिए, ठीक है। स्क्वायर रूट जो होता है बीस तक ज़रूर सभी बच्चे याद कर लीजिए, अभी भी वक्त है, ऐसे प्रश्न आ सकते हैं। आगे बढ़िए, नेक्स्ट देखिए यहाँ पर दिया गया है। नेक्स्ट क्या है, पांचवा प्रश्न पढ़िए। एक त्रिभुज का आधार अट्ठारह सेंटीमीटर है, कोई एक त्रिभुज है, मैंने ट्रायंगल भी ले लिया है क्योंकि मैंने लिखा था क्षेत्रफल के संबंधित प्रश्न। हेडिंग लिखी है ना कि क्षेत्रफल, ऊपर हेडिंग क्या लिखी है कि क्षेत्रफल सब, अब क्षेत्रफल एरिया का भी होता है, स्क्वायर का भी होता है, ट्रायंगल का भी होता है, राइट एंगल ट्रायंगल का सबका होता है, कोई स्पेशल नहीं है। लगाओ क्या कह रहा है, मैं बोल रही हूँ। एक त्रिभुज है, त्रिभुज का आधार ये बेस है जो 18 सेंटीमीटर दिया गया है, उसकी जो ऊंचाई है वो आपको 10 सेंटीमीटर दी गई है। क्षेत्रफल त्रिभुज का क्या होगा, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा, ऊंचाई आपको 10 सेंटीमीटर दी गई है और आपका आधार 18 सेंटीमीटर दिया गया। आपको इस त्रिभुज का क्षेत्रफल बताना है, एरिया ऑफ ट्रायंगल बताना है। लगाइए सभी फ्रेंड जल्दी, हम रुकने वालों में से नहीं हैं, लड़ने वालों में से हैं। प्रश्न हमारे अच्छे हैं, हम बढ़िया लेकर आए हैं, लिखे हैं, ठीक है। हिंदी की ये राइटिंग मेरी ही है जो बहुत बकवास है, मेरी इंग्लिश की राइटिंग अच्छी है, ठीक है। लगाइए जल्दी जल्दी लिखे हैं, बस लगाते क्या कि आपको लगवाते हमको जो जो आता है कि हम लगाते कि लाओ लगवाए, नहीं तो इन लोग गलत कर देंगे, दिक्कत हो जाएगी। चलो भाई फटाफट लगाओ जल्दी, आ गया होगा उम्मीद तो है लगाएंगे, वक्त दे रहे हैं हम। लगाइए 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 जल्दी जल्दी, रुकना नहीं है किसी को। नो, क्या होगा, कौन सा ऑप्शन आपको सही लगा है, which option is best according to all of you guys, मेरे फ्रेंड्स। चलो आ जाओ आगे, मैं बताती हूँ। Area of triangle is equal to one upon two base into height. Base का मतलब क्या होता है, आधार, और हाइट का मतलब क्या होता है, ऊंचाई। यही तो मैंने बोला area of rectangle, area of sorry rectangle नहीं triangle, area of triangle is equal to one upon two base into height.
ठीक है, अब आधार का मतलब बेस है, ऊंचाई, सारी वैल्यूज दी गई हैं, सब फटाफट रख दो। देखो वन अपॉइंट टू है, ऐसे ही लिख देना, कोई मतलब नहीं है। आधार कितना है तो कहेंगे मैम अठारह सेंटीमीटर। अब आप ये मैंने तो ऐसे सॉल्व किया, आपको ऐसे ही सॉल्व करना है। आधार बराबर अट्ठारह सेंटीमीटर, ऊंचाई बराबर दस सेंटीमीटर। फिर आपको ये सूत्र लिखना होगा, तब वैल्यू रखनी होगी, ताकि आपका ये जो सूत्र क्वेश्चन है दो नंबर का ना बड़े से पेज में आ जाएगा, तो अच्छा भी लगेगा और साफ साफ रहेगा। तो अट्ठारह लिख दो आधार पे, ऊंचाई लिख दो दस, अट्ठारह गुणे दस बटा दो। अब दो से काट दोगे तो दो पंचे दस हो जाएगा, पाँच आएगा, अठारह पंचे नब्बे होता है। तो यानी कि त्रिभुज का जो क्षेत्रफल आया वो नब्बे वर्ग सेंटीमीटर आया। कितना आया? नब्बे वर्ग सेंटीमीटर। कोई दिक्कत लग रही? कोई नहीं लगेगी, होने ही नहीं देंगे हम, करवा रहे हैं आपको बेस्ट से बेस्ट। चलो आगे आ जाओ, नेक्स्ट देखो। देखो कहा है, अब एक आध दूसरा भी लिए, समबाहु त्रिभुज का भी लिया, कभी कभी इनका भी आता है, यही कहते हैं आउट ऑफ सिलेबस ये वाला आता है। कह रहा है कि किसी समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल एक सौ इक्कीस रूट थ्री वर्ग सेंटीमीटर दिया गया है, तो त्रिभुज की भुजा क्या होगी। एक समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल की बात से संबंधित प्रश्न पूछा जा रहा है। कह रहा है किसी समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल, कोई एक समबाहु त्रिभुज है उसका जो क्षेत्रफल है वो एक सौ इक्कीस रूट थ्री वर्ग सेंटीमीटर दिया गया है, तो त्रिभुज की भुजा, जो त्रिभुज की भुजा है वो क्या होगी, वही आपसे पूछ रहा है। लगा लेंगे, किसी समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल एक सौ इक्कीस बटा तीन वर्ग सेंटीमीटर है तो उस त्रिभुज की भुजा क्या होगी, उस ट्रायंगल की जो साइड्स है वो आपसे पूछ रहा है। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ, हो सकता है कि ये प्रश्न आप बहुत में से कम लोग लगा पाएँ, हम समझाते हैं समझ जाएंगे। समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र होता है अंडर रूट थ्री इंटू भुजा का स्क्वायर बटा चार, ये सूत्र है। अब सूत्र अगर याद है तो आप तुरंत कर लेंगे, इसलिए मैं बोलती हूँ कि ज्यामिति के जो संबंधित फॉर्मूले हैं उनको याद कर लीजिए। किसी समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल एक सौ इक्कीस रूट थ्री वर्ग जो सेंटीमीटर यहाँ पर दिया गया है, वो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल रूट थ्री इंटू भुजा का स्क्वायर अपॉन फोर का स्क्वायर। अब कैसे करना है, कुछ नहीं करना, भुजा का आपको ध्यान रखना है, आपको निकालना है भुजा और क्षेत्रफल आपको बताया गया। क्षेत्रफल कितना है, एक सौ इक्कीस रूट थ्री। आप क्षेत्रफल के नीचे लिखिए एक सौ इक्कीस रूट थ्री, थ्री वैसे लिख दीजिए, भुजा का स्क्वायर बाई चार लिख दीजिए। ठीक, इतने तक आप करके छोड़ दीजिए, आपको जैसा कुछ बता, आपको सिर्फ यही भुजा का त्रिभुज का क्षेत्रफल सिर्फ दिया था, बाकी कुछ नहीं दिया था। तो ये वैल्यू आपने यहाँ रख दी, ये सूत्र वैसे का वैसे लिख दिया। आगे चलो, अब कैसे करोगे ये देखो, कुछ नहीं करना है। अब आपको एक सौ इक्कीस रूट थ्री आपका दिया गया था और इधर आपने क्या लिखा था, रूट थ्री इंटू भुजा का स्क्वायर बाई चार। हम यहाँ के जो चार था उसको उठाकर यहाँ पे लेके, यहाँ पर भाग में था, यहाँ पर is equal to किधर गया, गुणे में हो गया। अब, अब ये जो हिन-, जो हमें फाइंड करना है उसको हमने एक साइड कर लिया, बाकी सबको हमने एक साइड कर दिया। अब आपको ध्यान क्या रखना है, आप कैसे इसको सॉल्व करेंगे इसको बहुत क्लियर तरीके से सुन लीजिए, तब आप मे-, मेरी बात सुन लेंगे तो आप इसको कर लेंगे, दिक्कत आपको नहीं होगी।
देखो अब यहाँ पर ये रूट थ्री यहाँ पर है, ये रूट थ्री यहाँ पर, ये कैंसिल हो जाएगा। अब आपका सिर्फ बचा क्या है, इक्कीस गुणे दो, एक सौ इक्कीस गुणे चार। एक सौ इक्कीस में जब आप एक सौ इक्कीस गुणे चार करोगे तो आपका आंसर आएगा चार सौ चौरासी, जो कि ये आया हुआ है। और भुजा का स्क्वायर आपको निकालना है। अब कुछ नहीं करना है आपको, सिंपली है, आप जब चार सौ अड़तालीस का स्क्वायर करेंगे, मतलब देखेंगे इसका स्क्वायर, तो बाईस का जब आप स्क्वायर करेंगे तो ये आपका दो यहाँ से हटेगा, भुजा बराबर बाईस सेंटीमीटर आएगा। क्यों? क्योंकि चार सौ चौरासी जो है वो बाईस का स्क्वायर है। नहीं अगर आपको पता है तो गुणा करके आप देख लो, आप निकल जाएगा कि आप, मैं कर देती हूँ। देखो दो नंबर का दो गुणे करा, दो दूनी चार, दो दूनी चार, दो दूनी चार, दो दूनी चार, तो ये आपका चार आ गया, और ये चार चार आपका आठ हो गया, और ये फिर चार, तो ये चार सौ चौरासी कितना स्क्वायर है, बाईस का, तो आपका भुजा बराबर कितना हो गया, बाईस सेंटीमीटर आया कि नहीं? भुजा बराबर कितना हो गया, बाईस सेंटीमीटर। सूत्र याद है, फॉर्मूला रख दोगे वैल्यू तो हो जाएगा। आगे बढ़िए, नेक्स्ट देखिए, ये प्रश्न मैंने आपके लिए लिया है, इसका मैंने सोल्यूशन नहीं लिया है, इसको मैं सोल्यूशन करवाऊंगी नेक्स्ट क्लास में, लेकिन आप लोग को लगा के आना है। सवाल है, होमवर्क के तौर पर मिल रहा है कि एक वृत्त सर्किल ले लिया है मैंने, एक वृत्त की त्रिज्या, ये यहाँ से लेके सेंटर से आधा त्रिज्या होती है, ये आपकी दी हुई है अट्ठाईस सेंटीमीटर। कितना अट्ठाईस? बोल रहा है कि एक वृत्त की त्रिज्या अट्ठाईस सेंटीमीटर है, तो उस वृत्त का क्षेत्रफल, इसका एरिया और इसका सरकमफ्रेंस यानी कि परिधि क्या होगी। मैं फिर पढ़ रही हूँ, एक वृत्त की कोई एक सर्किल है, उसकी जो त्रिज्या है, रेडियस जो है आर बराबर होता है ना, वो आपका अट्ठाईस सेंटीमीटर दिया गया है। उस वृत्त का क्षेत्रफल जो एरिया है वो क्या होगा, और या परिधि कहिए उसका सरकमफ्रेंस, सरकमफ्रेंस का सूत्र क्या होता है, टू पाई आर होता है, मैं बता दे रही हूँ, वो क्या होगा। तो ये प्रश्न आपको सभी को टास्क के रूप में आज मिला हुआ, जो कि आप कमेंट बॉक्स में मुझे साथ में लिखेंगे, ma'am answer seven is equal to ये। कमेंट बॉक्स में मुझे सारी गर्ल्स का, सारे बॉयज़ का, जितने भी ऑल टोटल बॉयज़ गर्ल्स जो भी आ रहे हैं, सबके नेम मुझे याद है, सबने आपने नोट करके लिखवाए हैं ना। तो अब आना शुरू करिए, पढ़ना शुरू करिए, नहीं तो दिक्कतें बढ़ने वाली। अब मैं करवा रही हूँ, मुझे नहीं कहना है, मुझे किसी का कंप्लेन नहीं सुनने को मिलनी चाहिए और मुझे रिजल्ट में किसी का फेल नहीं दिखना चाहिए, क्योंकि हम जोरदार से लगे हुए सब करवाएंगे, ठीक है। आज की क्लास के सात प्रश्न होते हैं ख़त्म। कल भी ऐसे ही मैं आपको छः सात प्रश्न लेकर आऊँगी और ये वाले ज्यामिति के जब तक आप सीख नहीं जाएंगे तब तक करवाऊंगी, लेकिन हर एक बच्चे को आना चाहिए। आएगा कैसे? मेरे साथ पाँच छः लगाओ, पाँच छः दस पंद्रह अपने साथ लगाओ, छोटे से शुरुआत करो, लगा लोगे हो जाएगा। I hope class अच्छी लगी होगी, इसीलिए बोलती हूँ कि थ्योरी वाले जल्दी जल्दी पढ़ के ख़त्म कर लो, फिर मैथ और संस्कृत पे ही दो पे फोकस कर लो। किसी बच्चे की बैक लगने नहीं, चुटकियों में निकलवा दूंगी, लेकिन आपको करना पड़ेगा, ठीक है, बिना किए नहीं होगा। I hope class अच्छी लगी होगी, मैंने तो पूरा प्रयास किया। मिलते हैं फिर नेक्स्ट में, तब तक के लिए टेक केयर। लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। क्लास कैसी रही बताएंगे ज़रूर। Bye bye, see you soon.